omshanti. आठ मार्च की श्रोता में आपका स्वागत है। बिंदु और बूंद, इन दो चीज़ों पे आज बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ सीखेंगे हम आज। परमात्मा हमें सिखाते हैं कि बिंदु और बूंद के महत्व को समझ, अपनी श्रेष्ठ स्थिति बनाने वाले सिद्धि स्वरूप भवा, अपनी खुद की स्थिति श्रेष्ठ बनाने वाले, मतलब मेंटल जो हमारा लेवल एलिवेटेड रहे। शिव परमात्मा की पूजा में एक बिंदु की विशेषता है। देखा है शिवलिंग के ऊपर भी बिंदु लगाया होता है लाल रंग का। दूसरी बूंद बूंद की विशेषता है, शिवलिंग के ऊपर बूंद बूंद पानी भी डालते हैं। दोनों का अपना महत्व है। आत्मा, परमात्मा और प्रकृति का ये खेल, ये जो सारा ड्रामा चल रहा है उसमें आप देखो, मैं आत्मा हूँ, आप भी आत्मा सुन रहे हो, लेकिन ये प्रकृति का जो कान बना हुआ है आपका शरीर का, उसके बिना आप सुन नहीं सकते हो। आप आत्मा शरीर के बिना हो तो आप ना सुन सकते हो, ना टेस्ट कर सकते हो, ना स्मेल कर सकते हो, ना देख सकते हो, कुछ नहीं कर सकते हो। तो हम आत्मा को ये पांच तत्व शरीर चल चाहिए होता है ताकि हम पांच तत्वों की दुनिया को अनुभव कर पाएँ। तो अगर एक आत्मा नहीं है शरीर में, उसके अगर आप मुंह में नींबू निचोड़ दो, उसको पता नहीं चलने वाला कि वो खट्टा है कि मीठा है। क्यों? क्योंकि अनुभव करने वाली कौन है? हम आत्माएं। तो परमात्मा इसलिए समझाना है कि एक है आत्मा होना ज़रूरी, परमात्मा का होना ज़रूरी और प्रकृति का होना ज़रूरी। ये तीनों चीज़ों मिलने से ही क्या होता है, ड्रामा या खेल चलता है इस संसार में। आत्मा, परमात्मा और प्रकृति का ये खेल अर्थात ड्रामा, तीनों का ज्ञान प्रैक्टिकल लाइफ में बिंदु ही अनुभव होता है। अगर मैंने बिंदु समझ के, आत्मा समझ के समझ लिया, हाँ परमात्मा बिंदु, मैं आत्मा बिंदु, और ड्रामा में जो भी खेल चल रहा है वो सारी बिंदियाँ खेल चला रही हैं, सारी आत्माएं खेल चला रही हैं, और परमात्मा के गाइडेंस में भी कुछ आत्माएं चला रही हैं, कुछ आत्माएं उनके गाइडेंस से नहीं कर रही कर्म, जो कि विकर्म कर रही हैं। तो ये खेल उसके अनुसार चल रहा है। फिर परमात्मा कहते हैं तीनों का ज्ञान प्रैक्टिकल लाइफ में बिंदु ही अनुभव होता है, और बूंद है शुद्ध संकल्पों की स्मृति। बूंद जो परमात्मा के ऊपर टिप टिप जो गिराते हैं शिवलिंग में, उसका मतलब आध्यात्मिक अर्थ क्या है? वो है शुद्ध संकल्पों की स्मृति, जिससे मिलन की सिद्धि का अनुभव होता है। देखो, अगर आप झगड़ा करके, अशांत होकर के, किसी के बारे में अनाप शनाप बातें करके, चाहे साथी से, सहेली से, फैमिली मेम्बर से, ये ऐसा है वो ऐसा है बात करके, फिर आप सोचो कि मैं meditation में बैठता हूँ, मैं बाबा को याद करता हूँ, परमात्मा को याद करता हूँ, नहीं होगा। क्यों? आपने वो बूंद जो है वो सिंबल ऑफ अमृत, अमृत मतलब हमारा संकल्प बिल्कुल प्योर होना चाहिए, तब जाके परमात्मा से कनेक्शन होगा। तो उसको चेंज, वो हैबिट को चेंज करना है जिससे मिलन की सिद्धि का अनुभव होता है। अगर वो प्योर thoughts नहीं है तो आपका मिलन परमात्मा से नहीं होगा, meditation नहीं होगा, कनेक्शन नहीं बैठेगा। रूह रिहान में प्राप्तियों की शीतल बूंद बाप पर डालते हो।
जब परमात्मा से रूह रियान करते हैं तो प्राप्तियों की शीतल बूंद बाप पर डालते हो, परमात्मा आज आपसे मेरे को सुख मिला, शांति मिली, थैंक यू सो मच, आपकी गाइडेंस मिली मुझे आज। तो ये बूंद होगी। वो अच्छी बातें कर रहे हैं परमात्मा से, लो क्वालिटी की बात नहीं कर रहे हैं, हाई प्योर क्वालिटी की बातें कर रहे हैं परमात्मा से meditation में। इसी से ही श्रेष्ठ स्थिति बन जाती है हमारी। इसी का यादगार भक्ति में भी चला आता है। क्या यादगार है? शिवलिंग के ऊपर बूंद बूंद, एक सिंबल जिसको हमने समझा नहीं, बस बूंद डालते रह गए। तो ये सबको सिखाया था brahmakumaris में। आप भी आकर के इस विद्या को सीखें। omshanti.